इस सीरीज़ के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं tarain के पहले युद्ध के बारे में। यह युद्ध 1191 एडी में Muhammad ghori और Prithviraj Chauhan के बीच में लड़ा गया था। इस युद्ध में Muhammad ghori को एक बहुत बुरी हार झेलनी पड़ी। Prithviraj Chauhan ने इस, उसे बहुत वीरता से हरा दिया। उनकी राजपूत सेना ने बहुत शक्ति से लड़े। लगता है सोलंकी की रानी नेकी देवी से हारने के बाद Muhammad ghori को किसी और राजपूत से हारने का मन था। अब देखिए, गुजरात से हारने के बाद गुजरात के रास्ते से तो दिल्ली जाया नहीं जा सकता। अब लाहौर का रास्ता बचा था। हमने पिछले वीडियो में जान ही लिया है कि लाहौर के राजा खुसरो मलिक, जो कि गजनविद के आखिरी सुल्तान थे, उनको Muhammad ghori ने कैसे पछाड़ दिया। अब वह दिल्ली में संदेशा बेचने का समय आ गया Prithviraj Chauhan के पास। अब Prithviraj Chauhan के पास संदेश आया जिसमें लिखा था, इस्लाम कबूल करके या तो अपना सारा एम्पायर हमें दे दीजिए या तो आप युद्ध के लिए रेडी हो जाइए। अब Prithviraj Chauhan मानने नहीं वाले थे, तो वो दोनों युद्ध के लिए रेडी हो गए tarain के tarain के इलाके में। अब मैं बताना चाहूँगा कि Prithviraj Chauhan को हराना आसान नहीं था। वह अपने समय के सारे राजपूतों को हरा चुके थे, चंडेल, चालुक्य, गहादवल और भी कई सारे राजपूतों को। और साथ ही में इनकी राजपूत सेना घोरी सेना से कहीं ज़्यादा अच्छी थी। किन किन चीज़ों में, आइए जानते हैं। उस समय की इस्लामिक सेनाएँ हाथियों का इस्तेमाल नहीं करती थी और क्लोज कॉम्बैट भी नहीं करती थी। क्लोज कॉम्बैट का मतलब आमने सामने बैटल करना। यह लोग दूर से एरो शॉट्स भी मारने जानते थे। एरो शॉट्स हिंदू रूलर्स में भी थी, परंतु यह उसे थोड़ा ज़्यादा अपनाते थे। वहीं जबकि राजपूत सेनाओं के पास हाथी भी ज़्यादा थे और साथ ही में वह क्लोज कॉम्बैट करना भी बहुत अच्छे से जानती थी। 1191 एडी में युद्ध में दोनों सेनाओं की स्थिति कुछ ऐसी थी। नीचे Prithviraj Chauhan की सेना और ऊपर Muhammad ghori की सेना। ऐसा कहा जाता है कि Muhammad ghori की सेना में एक लाख बीस हजार लोग थे और Prithviraj की सेना में तीन लाख और दो हजार से ज़्यादा हाथी। Prithviraj की सेना के आगे जो आप दो बॉल्स देख सकते हैं वही हाथी रिप्रेजेंट करते हैं। नीचे दो लोग दिख रहे हैं, स्कंद और Prithviraj। Prithviraj मेन लीडर हैं और स्कंद उनके चीफ हैं। लेफ्ट साइड में एक और चीफ थे, गोविंद राज, जिनका इसमें, इस आर्मी में बहुत काम है, परंतु वह इस इमेज में अभी नहीं दिख रहे। तो गोविंद राज ने इस आर्मी में बहुत बड़ा काम किया था, स्कंद ने भी और Prithviraj Chauhan ने भी। अब यह जो आर्मी है यह बड़ी व्यवस्थित लग रही है और ऐसी लग रही है कि यह क्लोज कॉम्बैट करने के लिए ही बनाई गई हो। ऊपर Muhammad ghori की आर्मी फर्स्ट एक्सपीरियंस के साथ आई हुई है। चलिए देखते हैं क्या हुआ था।
सबसे पहले शुरुआत की गई Muhammad ghori के द्वारा। उसने अपने तीर कमान वालों को भेजा, जो उसने सोचा कि इन हाथियों पे तीर चलेंगे तो ये हाथी अपनी ही सेना में चलेंगे और अपनी ही सेना को कुचल देंगे। परंतु पृथ्वीराज ने उसको एक सरप्राइज दिया। उसने सोचा कि हाथी पीछे हो जाएँगे, बल्कि हाथी तो बहुत खतरनाक तरीके से आगे बढ़े और पृथ्वीराज ने अपनी पूरी सेना को ही आगे आने का संदेशा दे दिया। यह देख के तो तीर कमान वाले घोड़े भागने लगे, तो बेचारे तीर वाले क्या करते, और सेना की हालत कुछ ऐसी हो गई। तो घोरी की सेना की कुछ हालत ऐसी हो गई थी। Prithviraj Chauhan ने घोरी की सेना के लेफ्ट और राइट सेक्शंस को इतना गंदे तरीके से पीछे धकेला कि आप देख ही सकते हैं। अब घोरी ने अपनी सेना जो डीमोटिवेटेड हो चुकी थी उसको मोटिवेट करने के लिए सेना में वह खुद ही घुस आए। परंतु उस वक्त Prithviraj Chauhan के साइड में गोविंद राज थे और गोविंद राज और घोरी का सामना हुआ। गोविंद राज हाथी पे थे और गोविंद राज ने घोरी को बहुत बुरी तरह से मारा। Muhammad ghori की हालत बहुत बुरी हो गई थी। उसका वफादार गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक उसे पकड़ के अपने राज्य में वापस ले गया और ये और यह घोरी की सेना बुरी तरह से परास्त हो गई। Prithviraj Chauhan की सेना ने इसका पीछा किया, परंतु फिर अंत में रुकना ही पड़ा। तो Prithviraj Chauhan ने ऐसे ही Muhammad ghori को हरा दिया। इससे उनकी वीरता का पता लगता है और उन्होंने फिर इसके बाद अपने राज्य में बहुत खुशियाँ मनाई और उन्होंने राजपूतों की शान बढ़ा दी। परंतु यह आखिरी युद्ध नहीं था। 1192 एडी का युद्ध हम अगले वीडियो में जानेंगे और देखेंगे कि Muhammad ghori ने Prithviraj Chauhan को चीटिंग से कैसे हराया। तब तक के लिए बाय बाय, जय राजपूताना।